क्या आपको पता है कि Google को China ने खरीद लिया है? नहीं ना। जी हाँ दोस्तों, ये खबर किसी न्यूज़पेपर में, किसी वेबसाइट में और किसी न्यूज़ चैनल ने नहीं बताई है, लेकिन Google की हरकतों से ऐसा ही लग रहा है कि उसको चीन ने खरीद लिया है। डब्ल्यू एच ओ के बाद जब डब्ल्यू एच ओ एक तरफा अपने बयान दे रहा था, एक तरफा तरफदारी कर रहा था China की, उसके बाद अब Google ने भी China की राह पर और डब्ल्यू एच ओ की राह पर चलना शुरू कर दिया है। आखिर ये सब लोग ऐसा क्यों कर रहे हैं? जिस तरह से पूरा भारत China के प्रति अपने गुस्से का इजहार कर रहा है, China क्या-क्या कर रहा है आप देखिए। कोरोना उसने पूरे विश्व में फैला दिया, वहाँ पर बॉर्डर में हमसे लड़ाई कर रहा है, भारत की ज़मीन को अपना ज़मीन बता रहा है। और लोगों के पास क्या है? लोगों के पास गुस्सा है, इंडियंस के पास गुस्सा है, भारतीय के पास गुस्सा है, और अपने वो गुस्से को किस तरह से प्रदर्शित कर सकते हैं? वो China वालों को मारने तो जा नहीं सकते कि चलो भाई मैं China वाले लोगों को उड़ा देता हूँ, या फिर वो बॉर्डर पे भी नहीं जा सकते। वो ऐसा भी नहीं कर सकते कि पूरे इंडिया का कोरोना को उठाएं और वापस China में फेंके आएँ। तो China, इंडिया वाले सिर्फ एक ही चीज़ कर सकते हैं और वो उन्होंने की। इंडिया वाले क्या कर सकते हैं कि China के जितने भी प्रोडक्ट्स हैं उन सबको बहिष्कार करना। और शुरुआत हुई tiktok से। tiktok की रेटिंग कहाँ पर 4.7 थी और इंडिया वालों ने उसको 1.2 कर दी, लेकिन Google ने वहाँ भी तरफदारी की। 80 लाख नेगेटिव रिव्यूज़ को हटा दिया और वापस उसको पुरानी वाली पोजीशन पर लाकर खड़ा कर दिया tiktok को, और अभी उसके 4.4, 4.5 जो है ना रेटिंग वापस से आ गई है। Google ने फिर से China का साथ दिया, tiktok का साथ दिया। दूसरी बात करते हैं mitron की। जब इस तरह से लोगों के अंदर गुस्सा भरा हुआ था कि अब हमें tiktok नहीं चलाना, तो उसी टाइम प्रकट हुआ mitron ऐप। तो लोगों ने mitron चलाना शुरू किया। जो लोग tiktok पे वीडियोस अपलोड करते थे उन्होंने mitron पे वीडियो अपलोड करना शुरू कर दिया और देखते ही देखते 50 लाख से ज़्यादा लोगों ने उसको इंस्टॉल कर लिया अपने अपने मोबाइल में। लेकिन क्या किया Google ने, फिर से चीन का पक्षपात, चीन के साथ गया और फिर से उन्होंने mitron को वहाँ से हटा दिया, उस ऐप को ही वहाँ से रिमूव कर दिया। तीसरी बात आई, हमारे जयपुर के एक स्टार्टअप को बहुत गुस्सा आया। उसने कहा बहुत हो गया, अब ये सारे China ऐप को जो है ना मैं इंडियंस के मोबाइल से निकलवा के ही रहूँगा। उन्होंने एक ऐप डेवलप किया जिसका नाम रखा Remove China Apps. ये ऐप क्या करता था, ये आपके मोबाइल में जब भी आप इस ऐप को इंस्टॉल करते तो ये बारी बारी से आपके सारे जितने भी ऐप्स हैं उनको देखता था, उनको स्कैन करता था और आपको ये बताता था कि ये ये chinese apps है और इन सबको आप रिमूव करना चाहते हैं तो कर दीजिए। लोगों ने धड़ाधड़ जो है ना उसको भी इंस्टॉल करना शुरू किया और देखते ही देखते उसके भी 5 मिलियन से ज़्यादा लोगों ने उसको इंस्टॉल कर लिया, 50 लाख से ज़्यादा लोगों ने उसको इंस्टॉल कर लिया।
अब Google एक बार फिर से जागा। Google ने कहा अगर ऐसा होता रहा तो ये सब इंडियंस के मोबाइल से ये सारे जो है ना चाइनीज़ ऐप हटा देंगे। क्योंकि आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि जो Google play store पर जो टॉप हंड्रेड ऐप्स दिखते हैं ना, उसमें से पचास China के ऐप होते हैं और इससे हमारे देश की बहुत सारा पैसा, हमारे देश की बहुत सारी अर्निंग सीधे China को जाती है और Google उसकी मदद करता है। तो आखिर Google ऐसा कर क्यों रहा है? आखिर क्यों वो इंडिया की सपोर्ट नहीं कर रहा है और आखिर क्यों वो China की सपोर्ट कर रहा है? tiktok के मामले में देख लो आप, मित्रों के मामलों में देख लो, Remove China Apps के मामले में देख लो, हर जगह Google tiktok, Google China वालों को सपोर्ट कर रहा है। और आज मुझे वाकई में ऐसा लग रहा है कि काश इंडिया के पास भी Google जैसा सर्च इंजन होता, Google जैसा प्लेटफॉर्म होता, Google जैसे ऐप्स होते, इंडिया वालों की भी जीमेल जैसी कोई ईमेल सर्विस होती, इंडिया वालों का भी कोई बहुत सारे जो Google शीट्स होती हैं, Google वर्ड होते हैं, इस टाइप की सारी चीज़ें होनी चाहिए थी। अगर ये सब चीज़ें अगर इंडिया वालों के पास होती या फिर इंडिया वालों ने या हम लोगों ने पहले से इन सब चीज़ों पे ध्यान दिया होता, ये सब चीज़ें हमने पहले से डेवलप करके रखी होती, तो आज हम दावे के साथ कह सकते थे कि Google को भी बहिष्कार करो, Google के ऐप्स को भी अनइंस्टॉल करो, Google की सर्विसेज भी यूज़ मत करो, Google का सर्च इंजन भी यूज़ मत करो। लेकिन हम ये बोल ही नहीं सकते। हम इसलिए नहीं बोल सकते कि हमारे पास कोई दूसरा ऑप्शन ही नहीं है। अगर आज हम Google का सर्च इंजन यूज़ नहीं करेंगे तो क्या करेंगे? अगर आज हम में से बहुत सारे लोग अपने एड्स को कहाँ लगाएंगे? अगर आज हम में से बहुत सारे लोग हैं जो कि अपने ऐप्स को कहीं पर लगाना चाहते हैं, दुनिया के सामने दिखाना चाहते हैं, तो उनको घूम फिर कर आना पड़ेगा Google के पास ही, क्योंकि Google दुनिया की बहुत बड़ी कंपनी है और जिसका सामना करने के लिए किसी भारतीय ने सोचा भी नहीं है। तो दोस्तों, अगर मेरी ये बातें सुनकर अगर आपके मन में जरा भी स्पार्क आ रहा हो, जरा सी भी चिंगारी अगर आपके मन में उठ रही हो, तो इसको चिंगारी मत रहने देना, इसको बिल्कुल एक ज्वाला बना देना, इसको बिल्कुल एक अंगारा बना देना, और मैं तो कहूँगा ज्वालामुखी बना देना, जो इस तरह से फूट जाए कि पूरे विश्व में सिर्फ भारत का नाम हो जाए। चलिए अब आते हैं कि आखिर Google ऐसा कर, क्यों कर रहा है। tiktok के बारे में उन्होंने बोला कि आप किसी को निगेटिव रिव्यू नहीं दे सकते, आप किसी को टारगेट नहीं कर सकते, आप किसी को दुर्भावनापूर्ण उस पर निगेटिव कमेंट नहीं लिख सकते। इसलिए उन्होंने उन 80 लाख 8 मिलियन जो निगेटिव रिव्यूज़ दिए गए थे उन सबको डिलीट कर दिया। मित्रों के बारे में उन्होंने बोला कि उसमें कुछ बग्स थे, उसमें कुछ प्रॉब्लम्स थी जिसके बारे में हमने डेवलपर को मेल कर दिया, डेवलपर को हमने बता दिया है और हो सकता है कि मित्रों ये वापस आ जाए। Remove चाइना ऐप्स के बारे में जो ऐप है उसके बारे में उन्होंने बताया कि हम किसी भी ऐसे ऐप्स को बढ़ावा नहीं दे सकते जो कि लोगों को उत्तेजित करे कि आप किसी दूसरे के ऐप को अनइंस्टॉल करें। उनका कहना है कि ये जाने या अनजाने में बहुत सारे ऐप्स को नुकसान पहुंचा रहे हैं और इसलिए हम इस ऐप को प्ले स्टोर से हटा रहे हैं और इसका आना मुश्किल है। तो दोस्तों, बहुत सारे लोग अपील कर रहे हैं। अब पहली अपील तो हमारी कोरोना से हम लड़ ही रहे हैं, दूसरी बॉर्डर पे हमारे सिपाही भाई लड़ ही रहे हैं, तीसरा डिजिटली हम लोग जो लड़ रहे थे तो Google हमें वो होने नहीं देगा। आप कितने ही ऐप्स अनइंस्टॉल कर दो China वालों के, कितने ही अपने ऐप्स ले आओ, लेकिन वो हर बार कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ बहाना देकर वो सब हमारी जितनी भी मेहनत है, किया कराया है, उन सब पे पानी फेरता रहेगा। हो सकता है कल कोई दूसरा भाई, कल कोई दूसरा इंडियंस कोई tiktok से बहुत अच्छा ऐप ले आए, लेकिन फिर वही कोई चाल होगी, कोई शतरंज की बिसात बैठेगी और फिर उन ऐप्स को भी हटा दिया जाएगा, क्योंकि Google वाले भी चाहते ही नहीं है कि इंडिया इंडियंस आगे बढ़ें, भारतीय आगे बढ़ें। अब हमारे पास क्या सॉल्यूशन है? हमारे पास, मुझे लगता है हमारे पास सिर्फ एक ही तरीका है, वो है ऑफलाइन सामानों का। बहुत सारा सामान है जो कि हम China का यूज़ करते हैं, बहुत सारा है। हो सकता है कि मैं ये जो माइक यूज़ कर रहा हूँ ये भी China का हो, लेकिन जब तक मेरे पास इसका कोई सब्स्टिट्यूट नहीं आएगा तब तक मैं दूसरा कैसे खरीदूंगा। और तमाम जो भारतीय लोग हैं उन सब की यही अभी परेशानी है, क्योंकि कि हमें उनका कोई सब्स्टिट्यूट नहीं मिलता है, और जब तक हमें उनका कोई सब्स्टिट्यूट नहीं मिलता तब तक हम दूसरे सामान को कैसे खरीदें। और इसीलिए हमारी सरकार भी इस बात पर बहुत जोर दे रही है कि भारतीय लोगों के लिए सामान बनाएं, ऐसा मैन्युफैक्चरिंग करें, ऐसा प्रोडक्शन करें कि वो पूरे विश्व के लिए काम आए। नो डाउट अभी एक्सपोर्ट के मामले में चीन सबसे नंबर वन पे है और पूरा विश्व उस पर ही टिका हुआ है। सबसे ज़्यादा जो एक्सपोर्ट होता है ना वो सिर्फ China से होता है और इंडिया का नंबर बहुत बाद में आता है, बहुत पीछे है इंडिया, क्योंकि हमारा देश शुरू से ही बहुत पिछड़ा रहा है, लेकिन अब हमारे देश ने धीरे धीरे करके गति पकड़ी है और बहुत सारी ऐसी यूनिट्स लगी हुई हैं, बहुत सारे ऐसे प्रोडक्शन हाउस हैं, मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज़ हैं, जो कि अब धीरे धीरे हम लोग China से ऊपर उठने का प्रयास कर रहे हैं। और इन सब में गवर्नमेंट भी कहीं ना कहीं हमको मदद कर रही है। आप कोई भी प्लांट लगाना चाहें, कोई भी मैन्युफैक्चरिंग यूनिट लगाना चाहें, प्रोडक्शन यूनिट लगाना चाहें, आप कुछ भी काम करना चाहें, अगर आप सही हो, सही तरीके से प्रोसेस कर रहे हो तो गवर्नमेंट आपके साथ है। हम इंडियंस के बारे में एक बात कही जाती है कि हम इंडियंस बहुत जुगाड़ू होते हैं और हर काम का जुगाड़ से करने की कोशिश करते हैं, चाहे कोई महंगी से महंगी चीज़ हो उसको सस्ती बना लेंगे, कोई प्रोसेस महंगी से महंगी उसको सस्ती कर लेंगे, और इस तरह के बहुत सारे वीडियोस वायरल भी होते हैं। लेकिन मैं सच बताऊं ना, हमसे ज़्यादा जुगाड़ू लोग चाइनीज़ है, ये चीनी लोग हैं। जी हाँ दोस्तों, आप सोच के देखिए कि W H O, World Health Organization, कितनी बड़ी संस्था है, लेकिन चीन जैसा उसको बोलता है ना वैसे ही वो करते हैं। आप सोचिए जो डब्ल्यू एच ओ का जो सर्वे सर्वा है, जो सबसे टॉप का जो आदमी बैठा है, वो सिर्फ चीन के सपोर्ट की वजह से ही वहाँ तक पहुँचा है और इसलिए उसके हर बात, जो भी बात है, उसे चीन की बात माननी पड़ती है, उसे चीन का सपोर्ट करना पड़ता है। इस दुनिया का सबसे शक्तिशाली देश अमेरिका, अमेरिका का राष्ट्रपति भी ये बात बोल चुका है कि अब हम डब्ल्यू एच ओ को कोई फंडिंग नहीं देंगे। उन्होंने सीधा-सीधा बोल दिया है कि अब हम China को नहीं छोड़ेंगे। लेकिन कई बार लगता है कि ये सिर्फ बातें हो रही हैं, बस ट्विटर पर बोल दिया और बात ख़त्म, मतलब आगे कुछ होने जाना नहीं है। कई बार उन्होंने ट्वीट किया, कई बार बहुत सारी बातें बोली कि हम ऐसी जांच करवाएंगे, हम ये करेंगे, हम वो करेंगे, कोरोना वायरस वुहान से ही आया है, इन्होंने वहाँ की एक लैब में बनवाया है। बहुत सारे अमेरिका की तरफ से इस सारे इस तरह के बहुत सारे बयान आए, लेकिन इस पर कभी कोई काम नहीं हुआ। तो हमें हमारी लड़ाई खुद ही लड़नी है, हमें हमारी जंग खुद ही लड़नी है और हमें हमारी जंग लड़ने के लिए किसी बॉर्डर पर जाने की ज़रूरत नहीं है। हमें सिर्फ और सिर्फ एक ही काम करना है और वो काम करना है, हमें जितना ज़्यादा हो सके चीनी सामानों का बहिष्कार करना है, जितना हो सके। मैं ये नहीं कहता कि भाई आप लोगों ने अभी जो टीवी खरीद ली, जो कंप्यूटर खरीद लिए, जो माइक खरीद लिए, जो भी चीज़ें आपने खरीद ली उनको आप फेंक दो, क्योंकि ऐसा करना अपना ही नुकसान करना होगा। और भावनाओं में आप इतने मत बह जाना कि अपने सामान में आप आग लगा दो, उससे होगा कुछ नहीं, आपको फिर से खरीदना होगा, आपकी ही जेब ढीली होगी। तो भावनाओं में आप इतना भी मत बहना। लेकिन हाँ, इस तरह के कैंपेन चलाए रखना, हमेशा अपने मन में, हमेशा अपने दिमाग में ये बात ज़रूर रखना कि अब से मैं जो भी सामान खरीदूंगा वो चाइनीज़ नहीं होगा, चाहे वो कितना ही सस्ता हो। जब भी मैं देखूंगा, कोई भी ब्रांड देखूंगा तो मैं ये ज़रूर देखूंगा कि ये ब्रांड किसने बनाया है, कहाँ पर इसका प्रोडक्शन होता है और ये कंपनी एक्चुअल में कहाँ की है। अब से जब भी आप कोई सामान खरीदें तो इस बारे में ज़रूर से ज़रूर ध्यान देना। अगर हम में से हम में से 130 करोड़ लोगों की आबादी वाले इस देश में से अगर आधे लोगों ने भी ये बात सोच ली तो मैं बोल रहा हूँ कि हम चीन से कई गुना आगे निकल जाएंगे, क्योंकि भारत एक बहुत बड़ा देश है और बहुत सारी कंट्रीज़ हमारे देश में अपना सामान खपाती हैं। भारत देश को सबसे बड़ा मार्केट माना जाता है, लेकिन भारत जहाँ था वहीं रह गया।
और एक ज़माने में था जब भारत जो है ना विश्व गुरु हुआ करता था, अनेक सभ्यताएं, अनेक संस्कृति, चाहे योग हो, फाइट हो, कुछ भी हो, सारी दुनिया में सिर्फ भारत से ही निकल कर गया। लेकिन अब भारत के लोग जागृत हो रहे हैं, भारत के लोग जाग रहे हैं, भारत के लोग अब चांद पर भी पहुंचने लगे हैं। इसलिए अब वो दिन दूर नहीं जब भारत एक महाशक्तिशाली राष्ट्र बन जाएगा। इन्हीं शब्दों के साथ विराम देता हूं मैं अपने इस वीडियो को। कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि क्या सोचते हैं आप इस आप इसके बारे में। आपके कमेंट का हमें इंतज़ार रहेगा। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ बेल आइकन ज़रूर दबाएं। जय हिंद।